अस्सलाम वालेकुम, welcome to let's cook with passion. आज मैं आपके साथ बहुत ही सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले Galawati kabab की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनते हैं, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुँचे। इसे बनाने के लिए पहले मैरिनेशन का पेस्ट तैयार करेंगे। उसके लिए एक टेबलस्पून खसखस लेंगे, बारह काजू लेंगे ब्राउन किए हुए, दो टेबलस्पून तली हुई प्याज लेंगे, साथ ही कुछ हरे मसाले भी इसमें ऐड करेंगे। हरे मसालों में हम इसमें बारह लहसुन की कलियां ऐड करेंगे, तीन हरी मिर्च डालेंगे और कच्चा पपीता तीन टेबलस्पून छिलके के साथ लेंगे। दो इंच का अदरक का टुकड़ा मैंने छोटे पीसेस में काट लिया है और ये हरी धनिया डालकर अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ज़रूरत के हिसाब से और इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ आधा किलो कीमा लिया, उसको अच्छे से धोकर बिल्कुल बारीक पीस लिया है। अब मैं इसमें एक टेबल स्पून मैंने यहाँ नींबू का जूस इसमें डाल दिया है और ये जो मसाला हमने तैयार किया मैरिनेशन का वो इसमें ऐड कर देंगे। कबाब बनाने के लिए आप कीमे में थोड़ा सा चर्बी ज़रूर डलवाएं, थोड़ा सा चिकने कीमे के कबाब अच्छे बनते हैं। अब इस पेस्ट को हमें इसमें कीमे में बहुत अच्छे से मिक्स करना है। इसे हमें अच्छे से मसाज करना है क्योंकि इसमें पपीता पड़ा है। जब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे तभी अच्छे से गलावट लगेगी और कबाब हमारे अच्छे सॉफ्ट बनेंगे। अब एक टीस्पून मैंने इसमें नमक ऐड किया, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और एक टीस्पून इसमें पीली मिर्च, जो पीली वाली मिर्च होती है उसका पाउडर मैंने यहाँ ऐड किया है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके तीन से चार मिनट तक हम ऐसे मिक्स करते हुए इस कीमे का मसाज करेंगे। बहुत अच्छे से हमें इसे मिलाना है। चाहे तो आप इसे एक थाली में भी मिक्स कर सकते हैं। ये कबाब बहुत ही अच्छे बनते हैं, बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं कि मुंह में रखते ही आपके घुल जाएंगे। अब इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है सभी को। अब हम इसको ढक कर आधे घंटे के लिए रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। ये हमारा फर्स्ट मैरिनेशन था। तब तक हम कबाब का मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ एक टीस्पून स्याह ज़ीरा लिया है, आधा टीस्पून सौंफ ली है, पाँच छोटी इलायची ली हैं ग्रीन इलायची, दस लौंग लिए हैं, दो इंच का दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक टीस्पून काली मिर्च ली है, दो तेज़पत्ते लिए हैं, एक जावित्री ली है, एक चौथाई जायफल है और दो पीपली हैं, एक बड़ी इलायची है, आधा टीस्पून कबाब चीनी है और ये सूखी गुलाब की पत्तियां हैं जो मैंने सुखा कर रखी थी, वो एक टेबलस्पून ये भी डाल देंगे, इससे अच्छी खुशबू आती है। अब इन सभी सूखे मसालों को हम एक मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसका एक बारीक पाउडर बना लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें।
अभी देखिए मैंने इस मिक्सी में डालकर इसको अच्छे बारीक पीस लिया है। इस पाउडर को अब हम साइड में रख लेंगे, इसको सेकंड मैरिनेशन में यूज़ करेंगे। अब आधा घंटा हो गया है। अब हम इसमें केवड़ा वाटर ऐड करेंगे, एक टेबलस्पून। एक टेबलस्पून इसमें गुलाब जल डाल देंगे। अब इसमें जो हमने कबाब का मसाला तैयार किया है वो डाल देंगे इसमें। और इसमें तीन टेबलस्पून भुने हुए चने का पाउडर या फिर आप बेसन को भी भून के इसमें डाल सकते हैं। इसको डालने के बाद अब हम इसमें एक टेबलस्पून देसी घी ऐड करेंगे। और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे भी आप हाथों से ही करें। बहुत अच्छे से हमें इसको मिलाकर और फिर से हमें चार से पाँच मिनट तक इसको मसाज करना है, मसाले को बहुत अच्छे से। जब ये अच्छे से मिक्स होगा तभी फ्लेवर्स अच्छे से खुल कर आएंगे हमारे कबाब में। इसलिए ये स्टेप आप ज़रूर करें, इसको खूब अच्छे से मसाज करें कीमे को। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें। अब देखिए अच्छे से मसाज हो गया है इसका तीन से चार मिनट। तो अब हम इसमें बीच में एक स्पेस बनाकर एक स्टील की कटोरी रख देंगे और अब हम इसमें जला हुआ कोयला रख देंगे स्मोकी फ्लेवर देने के लिए। इस कटोरी पे ये देखिए जला हुआ कोयला मैंने रख दिया और इसमें हम अब दो लौंग डालेंगे। दो लौंग डालकर थोड़ा सा घी डालेंगे देसी और इसको फ़ौरन कवर कर देंगे जिसमें स्मोक सब अंदर ही रहे। स्मोक देने के बाद हम इसको 30 मिनट के लिए ऐसे ही रखेंगे ताकि स्मोक का फ्लेवर कबाब में अच्छे से आ जाए। अब देखिए 30 मिनट हो गए हैं। अब पूरी स्मोक इसकी चली गई है, अच्छे से एब्जॉर्ब हो गई है। कटोरी को हटाकर अब हम इसके कबाब बनाएंगे। तो मैंने एक पैन में थोड़ा तेल गर्म कर लिया है क्योंकि कबाब को हमें शैलो फ्राई करना है और हाथ गीले करके अब मैं इसके कबाब बनाने जा रही हूँ। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा पोर्शन लेकर उसको फ्लैट करके ऐसे कबाब बनाने हैं हमें। अब इसी तरह से हम बाकी सारे कबाब भी इसमें डालते जाएंगे। अगर हाथ में चिपकने लगे तो आप थोड़ा सा पानी से और इसको हाथों को गीला कर लें। बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं। इसी तरह मैं सारे कबाब बना लूँगी बाकी। और फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम हीट पर अब ये देखिए एक साइड से हो गए हैं, दो मिनट लगभग लगे इसको पकने में। फिर हम इन कबाब को पलट देंगे। इसे हमें बार बार नहीं पलटना है, बहुत आराम से करिएगा वरना ये टूट भी सकते हैं।
अब हमें इनको दोनों तरफ से अच्छे से जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक सेकना है, ताकि ये अंदर से भी अच्छे से पक जाएं। अब ये देखिए बहुत अच्छे से अंदर से भी पक गए हैं और बाहर से भी इनमें बहुत अच्छा कलर आ गया है, गोल्डन ब्राउन। तो अब हम इन्हें एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। अब हमारे कबाब बिल्कुल खाने के लिए रेडी हैं। बहुत अच्छी खुशबू इस कबाब से आ रही है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और इसे आप रोटी, पराठे या शीरमाल वगैरह के साथ भी सर्व कर सकते हैं। मैंने यहाँ इसको सलाद और नींबू के साथ सर्व किया है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर करें। Take care, thank you.